समोसे बनाने की हमारी पिछली वीडियो में आपने बहुत प्यार दिखाया इस चीज़ से एक बात होता है कि आपको समोसे बहुत पसंद है अब भाई पसंद हो भी क्यों न क्योंकि समोसे का स्वाधी ऐसा होता है जिसे तो हर कोई पसंद करता है अब समोसे तो हर कोई खाना चाहता है, लेकिन इसे बनाना कोई नहीं चाहता, क्योंकि समोसे त्यार करने में बहुत ही मैनद करनी पड़ती है, लेकिन हमारे रहते हुए आपको टेंसल लेनी की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि समोसे बनाने के लिए हम ऐसे इंजीनस मसीने लेकर आए हैं जो कि बस कुछी मिंटों में हजारो समोसे त्यार कर देती हैं इसके साथ ही में हमारे भाई जो कि समोसे या फिर होटल का बिजनस करना चाहते हैं तो हम समोसे त्यार करने के लिए आटा गुथने आलू छिलने और समोसा पट्टी त्यार करने के लिए एक से बढ़कर एक सांदार मसीने लेकर आए हैं जो कि आपकी बिजनेस को चारगुना स्पीड देने वाली है समोसे त्यार करने की प्रोसेस में सबसे पहले आटा गुथा जाता है छोटे लेवल में इस काम को हाथों से ही किया जाता है लेकिन जब बात आती है बड़े बिजनेस लेवल की तो उसमें वरकर्स को बहुत ही मैनत करनी पड़ती है इस चीज को ध्यान में रखते हुए हम यह फ्लोर नेडिम मसीन लेकर आए हैं जो कि आटा गुथने के लिए बहुत ही सांदार काम करती है इसमें आटा आप पानी और तेल डाल कर रॉन कर दीजिए उसके बाद यह मसीन आटा गुथना सुरूख कर देती है अभी आप देख सकते हैं कि गुथा हुआ आटा एकदम से रेडी हो चुका है यह मसीन कई विराइटी में आती है जो की 5 किलोगराम आटा से लेकर 50 किलोगराम आटा तक एक साथ मिक्स करने के काबिल है अब इस गूथे हुए आटा से समोसा पट्टी बनाने के लिए आटोमाटिक स्क्रिप मसीन में डाल देते हैं यहाँ पर यह मसीन रोलर के द्वारा बेलन करके समोसा पट्टी तयार कर देती है आप इस मसीन के इंजीनेस वर को देख सकते हैं कि कैसे है मसीन इतने असानी से समोसा पट्टी तयार कर रही है बड़े होटलों में समोसा पट्टी तयार करने में वरकर्स को जो महनत करनी पड़ती थी वह अब नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि मुस्किल भरे काम को इस मसीन ने काफी असान बना दिया है समोसा की पट्टी तो तयार हो चुकी है लेकिन इसमें मसाला भरना अभी बागी है और मसाला तयार करने के लिए सबसे जरूरी चीज आलू छीलने में बहुत ही मैनत करनी पड़ती है क्योंकि बड़े लेवल में एक-एक आलू को छीलना बहुत ही मुस्किल वरा काम हो जाता है लेकिन भाई साब मैंने पहले ही कहा है कि हमारे रहते हुए आपको मैनत करनी पड़े ऐसा हो ही नहीं सकता है क्योंकि आलू छीलने के लिए हम यह पोटेटो पिलर मसीन लेकर आए है इस मसीन के दोरा आलू छीलना आपके चुट्कियों का काम है इसमें सिर्फ आलू डालकर पानी डालते जाईए उसके बाद यह मसीन आलू छीलने के साथ साथ धुलाई भी कर देती है एक्शुली इस मसेन के अंदर गोला कार सेप में सारवी प्लेट लगा होता है जो कि आलू छेलने के लिए बहुत ही फास्ट वर्ग करता है अभी आप देख सकते हैं कि छेले हुए आलू एकदम से रेडी हो चुके हैं यह मसेन सिर्फ आलू ही नहीं, प्याज और लासुन जैसे कई सब्जे छेल सकती है इसमें सिर्फ प्याज डाल कर रॉन कर दीजिए उसके बाद यह देखिए कैसे यह मसेन इतने बहतरीन तरीके से प्याज छेल रही है अब इस छिले हुए प्याज लासुन और आलू के साथ बाकी मटेरियल मिला कर समोसे का मसाला तयार करते हैं जैसे ही समोसे का मसाला तयार हो जाता है तो पट्टी में भरके समोसा तयार कर सकते हैं छोटे लेवल में इन कामों को तो हाथों से ही कर सकते हैं लेकिन जब बात आती है बड़े लेवल की तो हाथों से करपाना असंभव हो जाएगा लेकिन इसी काम को असान करने के लिए यह समोसा मेकिंग मसीन आ गई है जो कि समोसा बनाने के लिए वास्तों में बहुत ही इंजीनेस वर करती है इस मसीन में सिर्फ गुथा हुआ आटा और आलो के मसाला डाल दीजिए उसके बाद यह मसीन बहुत ही बहतरेन तरीके से एक लाइन में समोसा निकालना सुर्व कर देती है यदि आप अपने बिजनेस स्टार्टप के लिए किसी छोटी मसीन के तलास में हैं तो उसका भी सेलुशन है हमारे पास आप इस मिनी समोसा मे किंग मसीन के यूज करके समोसा तयार कर सकते हैं अब इसे तेल में फ्राई کر दीजिये उसके बाद तयार है आप के फेवरेट समोसे जिने आप खा कर इंटेस्टी समोसे का मजा उठा सकते हैं समों से त्यार करने के लिए आपको जो महनत करनी पड़ती थी वह अब नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि इन सभी कामों को इन मसीनों ने काफी इसान बना दिया है मेरे भाई आपके लिए इन सभी मसीन वीडियोस को त्यार करने में हमें बहुत ही महनत करनी पड़ती है आप देखिए वीडियो पसंद आही गई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन जरूर प्रिस कर लीजिए ताकि आप हमसे जुड़े रहें और आप तक हमेशा ऐसे ही इन्फार्मेटिव वीडियो पहुंसती रहें स्क्रेंड में आपको दो और वीडियो दिख रही है जो की काफ़ी इन्फार्मेटिव है इन्हें आप जरूर देखिए